हेलो बच्चों, स्वागत है आपका made Digi Classes में। आज मैं आपके लिए लाया हूँ Combustion Of Coal. आज हम Chapter-5 का Combustion Of Coal के कुछ क्वेश्चन करने वाले हैं और शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चन के लिए मैंने अलग से वीडियो बनाया है, उसको आप, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो इसमें आज हम लोग करने वाले हैं मल्टीपल चॉइस, मल्टीपल क्वेश्चन करने वाले हैं और साथ में फिल इन द ब्लैंक्स करेंगे और मैचिंग वाले क्वेश्चन करेंगे। तो चलिए हम चैप्टर को शुरू करते हैं। नंबर ए, पहला है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हम करेंगे, जिसमें से क्वेश्चन नंबर वन है compounds contain hydrogen and carbon are called. Compound में जिसमें हाइड्रोजन और कार्बन मौजूद होते हैं उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं हम लोग हाइड्रोकार्बन्स। कोई एक कंपाउंड जिसमें आपका हाइड्रोजन और कार्बन मौजूद हो, वैसे उसे हम लोग क्या करें कहेंगे? तो आपको कंपाउंड पता ही होगा कंपाउंड कैसे बनते हैं। जैसे कि आ, आप ले सकते हैं C H four, C H four methane में जैसे कि आप यहाँ पर दे सकते हैं कि यहाँ पर कार्बन कितना है एक, और इसमें कंपाउंड में आप देख सकते हैं हाइड्रोजन उसमें कितने हैं चार। तो इस टाइप से आप उसका कंपाउंड बना सकते हैं। तो इस टाइप के कंपाउंड आप देखे होंगे, या अगर आप एट क्लास में नहीं देखे हैं तो नाइन्थ में आप ज़रूर देखेंगे। तो हम उसे बोलेंगे हाइड्रोकार्बन्स। क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं, flames. Flames have different zone of different. यहाँ आ, बोला जा रहा है कि जो फ्लेम होते हैं उसमें डिफरेंट जोन होते हैं और, और उसमें और अलग क्या होता है। तो उसमें साथ में डिफरेंट जोन के साथ क्या होता है, डिफरेंट टेम्परेचर भी होता है। जो फ्लेम होता है, आप कैंडल अगर आप देखेंगे, ठीक है, कैंडल में क्या होता है, तीन जोन होते हैं, एक दो तीन। पहला आपका क्या होता है, ऊपर का जो फ्लेम का जोन होता है वो काफ़ी आपका उसमें सबसे ज़्यादा हीट रहता है, और मिडिल वाले में क्या होता है, थोड़ा कम हीट रहता है, और जो डार्क वाला रहता है जो सबसे नीचे रहता है उसमें क्या होता है, टेम्परेचर बहुत कम रहता है। तो उसमें टेम्परेचर भी आपको क्या देखने के लिए मिल जाएगा, डिफरेंट जोन मिलेगा, प्लस में टेम्परेचर भी अलग-अलग मिलेंगे। हर जोन में आपका टेम्परेचर क्या होता है, अलग होता है। फ्लेम देखिए यहाँ पर बाकी का तीन ऑप्शन आप देख सकते हैं, जैसे कंबसन लिखा हुआ है, फ्यूल लिखा हुआ है और पॉल्यूटेंट लिखा हुआ है, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, पॉल्यूटेंट आपका तो नहीं ना डिफरेंट डिफरेंट हो सकता है, आप, आप उसमें पॉल्यूशन निकल रहा है, जो भी निकल रहा है तो उसमें तो एक ही ना रहेगा, जितना भी पॉल्यूशन निकल रहा है उसमें टोटल क्या होगा, हर आ, पूरा सेम ही रहेगा, सेम क्वालिटी में। अब रहा फ्यूल की बात, तो आ, फ्लेम में क्या होता है, फ्यूल भी डिफरेंट नहीं होता है। जैसे आपका कोयले में आग अगर लगता है तो फ्यूल क्या है उसमें, कोयला ही है, कोल है। अगर पेट्रोल में आपका आ, उसमें आप कंबसन आग लगा रहे हैं, ठीक है, तो उसमें भी आपका फ्यूल में क्या हो जाएगा, वो पेट्रोल। और पेट्रोल हम अलग-अलग चेंज नहीं कर सकते हैं, पेट्रोल डीजल वो अलग हम आ, एक जब फ्लेम कह रहा है तो एक ही फ्लेम में अलग-अलग नहीं हो सकता है। फ्लेम यहाँ पर क्या है, एक ही है।
वो कंबसन आपको पता ही होगा कि कंबसन किसको बोलते हैं। जब आ, जब क्या होता है, फ्यूल फ्यूल प्लस आपको फ्यूल हो गया प्लस हीट हो गया और प्लस ऑक्सीजन मिल के जब उसमें तीनों मिल के जो आग लगती है तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, कंबसन बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं, the middle zone of flame is a bright. Question number तीन में क्या बोल रहा है, middle zone of flame is a bright. जो आपका मिडिल जोन रहता है फ्लेम का वो आ, वो क्या होता है, ल्यूमिनस जोन होता है। क्या होता है आपका, ल्यूमिनस ल्यूमिनस जोन होता है। प्लस में आ, आप देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं, combustion required fuel oxygen and. Question number चार में लिख रहा है कि कंबसन के लिए क्या क्या ज़रूरत है। देखिए अभी तो मैंने जस्ट बताया कि कंबसन के लिए हम लोग को तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, फ्यूल, ऑक्सीजन और तीसरा क्या है आपका, हीट। ये तीनों में से कोई एक चीज़ भी एब्सेंट रहा तो आपका क्या होगा, कंबसन नहीं होगा, यानी कि आग नहीं लगेगा। तो आग लगाने के लिए हम लोग को क्या चाहिए, तीनों चीज़ कंपलसरी है। फ्यूल चाहिए, ऑक्सीजन भी कंपलसरी है, क्योंकि आपको पता ही है कि अगर हम ऑक्सीजन को निकाल देते हैं, जैसे कि आपको बताया होगा जब कहीं पे आग लगता है तो क्या कहा जाता है, अगर वहाँ से आप ऑक्सीजन को किसी भी तरह से बाहर से अंदर नहीं जाने देंगे तो क्या होगा, ऑक्सीजन जब उसमें सप्लाई होना बंद हो जाएगा तो क्या होगा, कुछ देर में ही वो आग जो है वो बुझ जाएगा। जब तक उस रूम में ऑक्सीजन मौजूद है तो उतने देर तक ही जलेगा, और ऑक्सीजन जैसे ही ख़त्म हो जाएगा वैसे क्या होगा, वो आग बुझ जाएगा। और आपको पता ही है कि हमारे इन्वायरमेंट में जो ऑक्सीजन है वो कितना है, ट्वेंटी वन परसेंट है, और बाकी सेवेंटी एट परसेंट क्या है आपका, सेवेंटी एट परसेंट आपका नाइट्रोजन है। क्या है, नाइट्रोजन। और ऑक्सीजन कितना है हम लोग का, सिर्फ ट्वेंटी वन परसेंट, और बाकी का एक परसेंट है वो बाकी के गैसेस हैं, जैसे कि आपके अलग अलग गैस हैं, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया और भी है, तो उनमें एक परसेंट के अंदर ही आते हैं। तो रूम में बड़ा रूम है ये, इसका ये मतलब नहीं है कि उसमें बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन भरा हो भरा हुआ है, उसमें मात्र ट्वेंटी वन परसेंट ही ऑक्सीजन है, क्योंकि नाइट्रोजन जो है वो नाइट्रोजन कंबसन के लिए कंबसन के लिए यूज़ नहीं होता है, तो नाइट्रोजन वहाँ पर क्या होगा, जैसे कि वैसे ही रहेगा। <clears throat> तो क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर क्या हो जाएगा, हीट। क्यों? क्योंकि हमें कंबसन के लिए क्या चाहिए, ज़रूरत रहता है, फ्यूल, ऑक्सीजन और हीट। तीन में से एक चीज़ भी एब्सेंट रहा तो आपका कंबसन नहीं होगा। क्वेश्चन नंबर पाँच देखते हैं, natural gas contain methane about, जो नेचुरल गैस रहता है उसमें मीथेन कितना परसेंट में मौजूद होता है। तो मीथेन जो नेचुरल गैस में मौजूद होता है वो कितना होता है, नाइन्टी परसेंट।
चलिए हम फिल इन द ब्लैंक्स देखते हैं। फिल इन द ब्लैंक्स में क्वेश्चन नंबर वन है, dash is the simplest hydrocarbon. कौन सा सिंपलेस्ट हाइड्रोकार्बन है? तो वो है आपका कोयल। कोयल क्या है आपका? सिंपलेस्ट हाइड्रोकार्बन है। क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं, डैश अ स्मोकलेस कोयल। आप यहाँ पर ग्रीन कलर का जो देख रहे हैं वो आपको यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, आ, आपको यहीं पर आ, भरना है, आपको वहाँ पर देखिएगा खाली स्थान मिलेगा, आ, तो उस ब्लैंक्स को आपको क्या करना है, फिल करना है। तो यहाँ पर मैंने पहले से फिल करके रखा हुआ है, तो जितने भी ग्रीन कलर के दिख रहे हैं वो यहाँ पे आ, फिल किया हुआ है। तो क्वेश्चन नंबर वन था आपका कि coal is the simplest hydrocarbon है। और क्वेश्चन नंबर टू है कि आपसे पूछा जाएगा कि स्मोकलेस कोयल क्या, आ, कौन सा एक स्मोकलेस कोयल है जिसमें आ, क्या होता है, स्मोक नहीं होता है, मतलब धुआं। आपका कौन सा ऐसा कोयल है जिसमें धुआं नहीं है, नहीं आता है, वो है एंथ्रासाइट। वो क्या है आपका एंथ्रासाइट। एंथ्रासाइट ऐसा कोयला है, यहाँ कोयल कोयले के बात हो रहा है। कोयला आपको पता ही होगा कि तीन चार टाइप के होते हैं, तो उसमें से एक एंथ्रासाइट है। तो एंथ्रासाइट में क्या होता है, जब उसको आप जलाएंगे तो उसमें क्या होगा, धुआं नहीं निकलेगा। क्वेश्चन नंबर तीन, a compound called dash is added to petrol to make it burn smoothly. Question number तीन में आपको क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ क्वेश्चन नंबर तीन क्या बोल रहा है कि एक कंपाउंड क्या कहलाता है जो है आपका टेट्रा इथाइल लीड, उसमें क्या होता है, added to petrol to make it burn smoothly. जब हम कंपाउंड में टेट्रा इथाइल ऐड करते हैं तो उसमें से आ, आ, पेट्रोल आ, पेट्रोल में ऐड करते हैं तो इसमें क्या होता है आपका जो जलता है पेट्रोल, जब जलता है वो क्या जलता है, स्मूथली जलता है। क्या उसमें ऐड करने पर होता है स्मूथली जलता है, वो है आपका टेट्रा इथाइल लीड। जब हम लोग टेट्रा टेट्रा इथाइल लीड जब उसमें ऐड करते हैं तो वो क्या होता है, स्मूथली आपका बर्न होता है पेट्रोल। <clears throat> क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चार में लिखा हुआ है the inner most zone of a flame is dark. तो क्वेश्चन नंबर चार में आपका डैश में आपका क्या हो जाएगा, इनर मोस्ट, जो डार्क फ्लेम का जो डार्क जोन है, फ्लेम का जो डार्क जोन है वो क्या होता है आपका इनर मोस्ट होता है। इनर इनर मतलब सबसे अंदर वाली। तो आपको बताया कि जैसे कोई फ्लेम है उसमें कितना होता है लेयर, आपको पहले बताया, पहला क्या होता है एकदम ऊपर वाला हो जाता है, दूसरा मिड वाला और तीसरा होता है आपका यहाँ नीचे वाला, और ये क्या होता है एकदम डार्क होता है। तो आ, वो क्या होता है, आ, मैंने कैंडल वाला आ, एकदम बारीकी से बताया हुआ है, वो क्वेश्चन आंसर में आपको मिल जाएंगे, जिसमें शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चन जिसमें मैं करवाया हूँ, तो आप उसको देखेंगे तो आपको पूरा समझ में आ जाएगा फ्लेम के बारे में, और अच्छे से उसमें बताया हुआ, तो आप उसको उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यदि आप इसे देख रहे हैं तो उसको भी ज़रूर देखेंगे, ताकि आपको क्या है फ्लेम के बारे में थोड़ा सा और अच्छे से जानकारी मिल जाएगा। <clears throat> क्वेश्चन नंबर पाँच देखते हैं, explosive powder is a mixture of carbon. जो आपका एक्सप्लोजिव एक्सप्लोजिव पाउडर होता है वो क्या चीज़ का मिक्सचर रहता है? वो आ, वो होता है कार्बन का, पोटाश का और तीसरा क्या होता है सल्फ़र। वो तीन चीज़ों का मिक्सचर होता है, पहला कार्बन, दूसरा पोटाश और तीसरा है सल्फ़र। एक्सप्लोसिव जितने भी पाउडर होते हैं। नंबर छः देखते हैं, लिखा हुआ है हाइड्रोजन बर्न विथ आ कौन विथ आ डैश साउंड। तो जब हाइड्रोजन जलते हैं, ठीक है, तो उसमें जो साउंड निकलता है वो पॉपिंग साउंड साउंड निकलते हैं। कौन सा साउंड निकलता है? पॉपिंग। कोई सी नंबर देखते हैं जिसमें आपको ट्रू और फॉल्स के लिए बताया गया है। तो क्वेश्चन नंबर वन पढ़ते हैं, coke contain a higher proportion of a carbon than coal. यहाँ बोल रहा है कोक जो है, ठीक है, कोक और कोयला, ठीक है, कोल दोनों क्या होते हैं, थोड़ा सा ज़्यादा डिफरेंट नहीं है, हल्का डिफरेंट है। तो आप चैप्टर में पढ़े ही होंगे, यदि आप नहीं पढ़े हैं तो मैं उसके बारे में भी बताऊंगा एकदम डीप में। तो कोक क्या होता है, इसमें लिख रहा है कि कोक में कंटेन होता है कार्बन जो होता है वो ज़्यादा होता है कोयले के मात्रा में। तो ये ट्रू है या फॉल्स? तो कोक जो है आपका इसमें क्या होता है, कार्बन की परसेंटेज जो होता है कोक में वो कोयले से क्या होता है, अधिक होता है। तो ये बात क्या है, ट्रू है। क्वेश्चन नंबर दो दे, आ, आ, टू देखते हैं, लिखा हुआ है one kilogram of butane on burning burning liberates fifty thousand kilo joules of energy. तो क्वेश्चन नंबर टू में बोल रहा है कि हम ब्यूटेन को जब जलाते हैं, ठीक है, एक किलोग्राम ब्यूटेन को जब हम बर्न करते हैं तो क्या उसमें पचास हज़ार किलो जूल का एनर्जी मिलता है? नहीं। तो ये क्वेश्चन क्या हो गया आपका, ये है गलत question number two. Question number तीन देखते हैं, carbon monoxide. Sorry question number two थोड़ा गलत रीड कर लिया था। यहाँ पर लिखा है पचास फिफ्टी थाउजेंड नहीं है, पाँच लाख है। तो five lakhs kilo joule of energy. तो एक किलोग्राम ब्यूटेन जब हम लोग जलाते हैं तो वहाँ पर पाँच लाख किलो जूल नहीं निकलता है, एनर्जी बर्न नहीं होता है, बल्कि आपका forty nine point five mega joule होता है, मेगा जूल पर किलोग्राम। एक किलोग्राम जब हम ब्यूटेन जलाएंगे तो कितना निकलेगा, forty nine point five mega joule. यदि आप किलो जूल में इसमें कन्वर्ट करेंगे तो लगभग में आपका फोर्टी नाइन फोर्टी नाइन आप फिफ्टी मान लीजिए, फिफ्टी फिफ्टी थाउजेंड कितना निकलेगा, fifty thousand kilo joule पर किलोग्राम। यानी कि एक किलो अगर आप जलाएंगे तो एनर्जी कितना निकलेगा आपका, एनर्जी इसमें निकलेगा पचास हज़ार किलो जूल। तो इतना एनर्जी ये आपको देगा। और जबकि यहाँ पर कित, कितना लिखा हुआ है, यहाँ पर आपका लिखा हुआ है पाँच लाख, तो आपको पाँच लाख एनर्जी नहीं देगा ये। ब्यूटेन का हम लोग जलाएंगे तो कितना देगा आपका, पचास हज़ार किलो जूल देगा। यदि पचास हज़ार किलो जूल अगर ऑप्शन में रहता है तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, राइट हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं, carbon monoxide is a poisonous pollutant. जो आपका कार्बन मोनोऑक्साइड है, कार्बन मोनोऑक्साइड का फॉर्मूला होता है सी ओ, कार्बन डाइऑक्साइड का फॉर्मूला होता है सी ओ टू, लेकिन सी ओ जो होता है वो क्या होता है आपका, पूछ रहा है क्या पॉइजनस पॉल्यूटेंट है? बिल्कुल, कार्बन मोनोऑक्साइड इतना खतरनाक है कि यदि आप इसको आपके अंदर जाता है तो आपको क्या करेगा, आपका ब्रीथिंग जो है वो ब्लॉक कर देगा, आप सांस नहीं ले पाएंगे और दम घुटने से क्या होगा, आपका मौत हो जाएगा। तो ये काफ़ी ख़तरनाक पॉइजन होता है और इंडस्ट्री में होता है, अक्सर इंडस्ट्रियल, इंडस्ट्रियल एरिया जो होता है उसमें बहुत ज़्यादा ये पॉल्यूटेंट फैलता है कार्बन मोनोऑक्साइड, जहाँ पर आपका खासकर जैसे कि पावर प्लांट है, पावर प्लांट हो गया या फिर आपके जितने भी मैन्युफैक्चरिंग प्लांट हैं तो उनमें अक्सर क्या होता है, कार्बन मोनोऑक्साइड आपका वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा, काफ़ी मात्रा में मौजूद होता है, लेकिन सेपरेट रहता है एक पाइप में, उसको क्या करता है पास करवाया जाता है। लेकिन कभी अगर लीकेज होता है और वहाँ पर कोई मौजूद रहे उस जगह पे तो क्या होता है, उसका मौत हो जाता है। क्वेश्चन नंबर तीन, क्वेश्चन नंबर तीन हो गया। क्वेश्चन नंबर चार जो है वो है cement and gas glass are in combustible. जो आपका सीमेंट है और ग्लास है वो आ, क्या आपका आ, जल सकता है? तो आ, ग्लास और सीमेंट क्या है, इनकम्बस्टिबल है, उसको आ, जलाया नहीं जा सकता है, तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा। नंबर पाँच है the dark zone of candle is non luminous. ठीक है, जो डार्क जोन होता है कैंडल का वो क्या नॉन लुमिनस होता है। अभी हम लोग थोड़ी देर पहले ही इसका क्वेश्चन नंबर पाँच में जो लिखा हुआ उसका सेम अभी हम लोग पढ़े थे, और कहाँ शायद देखिए यहाँ पर आपका सेम चीज़ है जो क्या है फ्लेम है, फ्लेम क्या है आपका लुमिनस जोन है, और वहाँ पर क्या, क्या लिख रहा है आपका नॉन लुमिनस जोन। तो आंसर क्या हो जाएगा, ये राइट होगा या रॉन्ग? तो ये आंसर हो जाएगा आपका रॉन्ग। नंबर क्वेश्चन नंबर पाँच। क्वेश्चन नंबर छः देखते हैं हम, लिखा हुआ है oxygen is a very effective in putting out fire. जो ऑक्सीजन है वो काफ़ी काफ़ी इफेक्टिव है आग को बुझाने में। तो आ, क्या आ, ये ट्रू होगा या फॉल्स? ट्रू होगा, क्योंकि यदि हम ऑक्सीजन को निकाल देते हैं, ठीक है, आ, कहीं पर आ, आग लगा हुआ है तो आ, वहाँ से हम ऑक्सीजन निकाल देंगे तो आग क्या हो जाएगा, बुझ जाएगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ डी देखते हैं, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन लिखा हुआ है। तो शॉर्ट आंसर मैंने यहाँ पर करवा दिए हैं, लेकिन लॉन्ग क्वेश्चन के लिए मैंने अलग से वीडियो बनाया है, तो लॉन्ग क्वेश्चन आप ज़रूर देखेंगे।
तो शॉर्ट क्वेश्चन क्या है, काफ़ी शॉर्ट में आंसर दिया हुआ हूँ तो काम का आपका काम चल जाएगा इतने में। What is the number question number one है what is the calorific value of coal. जब uh, कोयला होता है उसका कैलोरिफिक वैल्यू क्या होता है? अभी मैंने ब्यूटेन का बताया, लेकिन कोयले का क्या है आपका पच्चीस हज़ार से तैंतीस हज़ार किलो जूल एक किलोग्राम जब हम लोग कोयला जलाते हैं, कितना जलाते हैं? जब कोयला को हम लोग एक के जी एक के जी कोयला खरीद लो और उसको जलाओ तो आपको कितना एनर्जी मिलेगा? लगभग में पच्चीस से तैंतीस मेगाजूल। कितना मिलेगा? पच्चीस से तैंतीस मेगाजूल। वहीं पर आपका ब्यूटेन जो था, ब्यूटेन कितना दे रहा था आपका? फिफ्टी मेगाजूल। कितना दे रहा था? फिफ्टी मेगाजूल। यानी कि एक किलो ब्यूटेन का पावर कितना है आपका कोयले के मुकाबले? डबल है। तो यदि आप एनर्जी, ज़्यादा एनर्जी चाहते हैं और आपके पास ब्यूटेन मौजूद है तो आप कोयले की जगह ब्यूटेन अगर आप जलाएंगे तो आपको कितना एनर्जी मिलेगा? आपको डबल मिलेगा। क्वेश्चन नंबर टू है what is the boiling point of crude oil. Crude oil जो होता है, ठीक है, जैसे हम लोग पेट्रोलियम का जो रहता है, जैसे क्रूड ऑयल सबसे पहले क्या है, क्रूड ऑयल बोलते हैं किसको। जब हम लोग ऑयल निकालते हैं तो आपको पता ही होगा कि जब हम अर्थ जब हम ऑयल निकालते हैं तो वो क्या होता है, तो वो पेट्रोल और डीजल टाइप से नहीं निकलता है, वो क्या होता है, क्रूड ऑयल टाइप से निकलता है। किस टाइप से निकलता है? क्रूड ऑयल से टाइप से। तो वो क्रूड ऑयल निकलता है, उसके बाद क्या करते हैं हम लोग, हीट हीट करके वो सारे आ, आ, हर चीज़ को अलग करते हैं, पेट्रोल डीजल प्लस में गैस वो और आपके केरोसिन ऑयल है, ये सारी चीज़ों को हम लोग क्या करते हैं, इसमें हीट करके अलग करते हैं। तो जितने भी चीज़ें हैं वो क्या होता है, अलग हो जाता है, वो क्या होता है, क्रूड ऑयल से अलग हो जाता है। तो आ, पूछ रहा है कि क्रूड ऑयल का बॉइलिंग पॉइंट कितना है। हर चीज़ का बॉइलिंग पॉइंट हो जाता है, जैसे कि आपका वाटर है तो वाटर का भी बॉइलिंग पॉइंट है कि वाटर कितना डिग्री सेल्सियस में बॉईल होने लगता है, वो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस है। वैसे ही आपका क्रूड ऑयल है, उसको आपको बॉईल करवाने के लिए लगभग में 400 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर देना पड़ेगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा होता है। क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं, which substance catches fire itself without being heated. तो क्वेश्चन नंबर जो चार है तो उसमें क्या लिखा हुआ है यहाँ, पेट्रोलियम, ये गलत है, पेट्रोलियम नहीं होगा, वो होगा आपका फॉस्फोरस। क्या होगा? फॉस्फोरस। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चार क्या हो जाएगा, फॉस्फोरस। आप थोड़ा सा यहाँ लिख नहीं पा रहा हूँ, तो आप फॉस्फोरस डाल दीजिएगा, ये पेट्रोलियम नहीं होगा। पेट्रोलियम की जगह क्या आप डाल सकते हैं, फॉस्फोरस। फॉस्फोरस क्या होता है, लगभग में पैंतीस डिग्री सेल्सियस, ठीक है, पैंतीस डिग्री सेल्सियस से पहुंचता है, इससे जैसे ही ज़्यादा बढ़ता है, जिससे ही इसका क्या होता है, पैंतीस डिग्री से अधिक होता है, वैसे क्या होता है, अपने आप ही क्या होता है, जलने लगता है फॉस्फोरस। लेकिन पेट्रोल को जलाने के लिए क्या है, आपको हीट देना पड़ेगा, तो यहाँ आप पेट्रोलियम नहीं होगा, है ना, यहाँ पर आप फॉस्फोरस डाल दीजिएगा।
तो इसका आंसर क्वेश्चन नंबर तीन का आंसर हो जाएगा फॉस्फोरस। जो फॉस्फोरस क्या होता है, खुद से ही आपका आग पकड़ लेता है और इसका टेम्प कितना डिग्री टेम्परेचर चाहिए वो है पैंतीस डिग्री चल डिग्री सेल्सियस। आपको पता ही होगा कि जब हम लोग गर्मी का दिन आता है तो गर्मी के दिनों में क्या होता है, लगभग में चालीस डिग्री पैंतालीस डिग्री आपका, आपको पता होगा कि टेम्परेचर पहुंच जाता है। अब इतना टेम्परेचर पहुंचेगा और आपके घर में अगर फॉस्फोरस मौजूद है तो वो क्या हो जाएगा, उसमें ऑटोमेटिकली आग पकड़ लेगा। क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं, क्या लिखा है, what is required for combustion. Combustion के लिए क्या चीज़ ज़रूरी है। अभी हम लोग फिल इन द ब्लैंक्स बना रहे थे, सॉरी मल्टीपल टाइप क्वेश्चन बना रहे थे, तो वहाँ पर भी सेम क्वेश्चन था कि कंबसन के लिए फ्यूल, हीट और क्या चीज़ का ज़रूरत पड़ता है। तो वहाँ पर ऑप्शन में हम लोग का क्या था, ऑक्सीजन था। और यहाँ पर क्या पूछ रहा है, डायरेक्ट पूछ रहा है कि कंबसन के लिए हम लोग को क्या चाहिए। तो आप कंबसन के लिए याद रखिएगा एक ट्रायंगल में, ठीक है, हीट चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए और क्या चाहिए हम लोग को, और चाहिए फ्यूल। क्या चाहिए आपका, फ्यूल। ये तीन चीज़ें जब रहेंगे तभी क्या आपका पकड़ेगा, तभी आपका आग पकड़ेगा, तभी आपका कंबसन होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पाँच है, डिफाइन हाइड्रोकार्बन्स। हाइड्रोकार्बन को बोल रहा है कि डिफाइन करने के लिए। तो हाइड्रोकार्बन क्या होता है, वो हाइड्रोजन और कार्बन का कंपाउंड होता है। क्या होता है हाइड्रोकार्बन्स, जब हाइड्रोजन और कार्बन का कंपाउंड बनता है तो हम उसको क्या बोलते हैं, हाइड्रोकार्बन बोलते हैं। जैसे कि, आ, आ, जैसे कि सी एच फोर का मैंने बताया था, ये आ, मीथेन का, मीथेन का फॉर्मूला है सी एच फोर। तो इसमें आपको पता है कार्बन का और हाइड्रोजन का कंपाउंड है, ठीक है। तो इसमें हाइड्रोजन आपका चार हो जाते हैं और कार्बन कितना है आपका एक। तो यहाँ पर कार्बन कितना है, एक है, और हाइड्रोजन कितना है, चार। वैसे ही आप अलग अलग लेके बना सकते हैं, जैसे कि सी टू एच सिक्स या फिर सी टू एच टू। तो इस टाइप से आप बना सकते हैं। तो वो जितने भी हैं जिसमें कार्बन और हाइड्रोजन का कंपाउंड मिलके बन रहा हो, जिसमें कार्बन और हाइड्रोजन मौजूद हो और एक कंपाउंड बना रहे हो, तो वो क्या होगा आपका, हाइड्रोकार्बन होगा। क्वेश्चन नंबर छः है, which smelling agent is mix with butane to detect its leakage. जो आपको पता होगा कि हम लोग का एलपीजी जो गैस होता है उसमें आपका ब्यूटेन मौजूद होता है। तो उसमें पूछ रहा है कि आ, कौन सा स्मेलिंग एजेंट दिया जाता है कि आ, कि जब ब्यूटेन लीक करे, ठीक है, ब्यूटेन क्या होगा, लीक लीक करेगा। जैसे कि आपका गैस सिलेंडर लीक कर रहा है, आपको पता ही होगा कि जो गैस लीक होता है तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, आ, कुछ उसमें मिक्स किया जाता है एक अलग से, ताकि क्या होता है उसमें स्मेल आए और हम लोग को पता चल जाए कि हाँ लीकेज गैस लीक कर रहा है। वरना क्या होता है, मीथेन जो होता है, एक्चुअली ब्यूटेन जो होता है, ब्यूटेन में क्या होता है वो आ, उसमें आपको स्मेल नहीं आएगा। ब्यूटेन अगर लीक करेगा और स्मेल नहीं आया, और गैस अगर आपका लीक कर रहा है घर में और स्मेल नहीं आया, तो अचानक आप माचिस मारेंगे तो क्या होगा, बहुत बड़ा हादसा हो जाएगा। इसलिए क्या करता है, उसमें एक स्मेलिंग एजेंट मिलाया जाता है जिसका नाम है इथाइल मरकैप्टन, ठीक है। तो इसको आ, क्या किया जाता है, मिक्स किया जाता है ताकि आपको लीकेज का पता चले। क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं, what is ignition temperature. Ignition temperature क्या है, आप पूछ रहा है कि इग्निशन टेम्परेचर क्या है। देखिए इग्निशन टेम्परेचर आप सबसे मेल्टिंग पॉइंट पढ़े होंगे, ठीक है, मेल्टिंग पॉइंट पढ़े होंगे और क्या है फ्रीजिंग पॉइंट पढ़े होंगे, ये सारी चीज़ पढ़े हैं ना। वैसी उसी तरह क्या होता है, इग्निशन टेम्परेचर भी होता है। हर आ, हर चीज़ की आ, क्या होता है, इग्निशन टेम्परेचर अलग होता है। जैसे कि आप लकड़ी जला रहे हैं, कोयला जला रहे हैं और प्लस में क्या है आपका आ, पेट्रोल डल जला रहे हैं या फिर डीजल जला रहे हैं, हर चीज़ का क्या होता है टेम्परेचर अलग अलग होता है। जैसे कि पेट्रोल में क्या होता है, हल्का सा चिंगारी आप डालेंगे आग लग जाएगा। गैस में भी हल्का सा चिंगारी पड़ेगा तो वो भी क्या होता है, आग लग जाता है, यानी कि उसका इग्निशन टेम्परेचर क्या है, काफ़ी लो होता है। लेकिन वहाँ आप डीजल का बात करेंगे तो उसको काफ़ी हाई टेम्परेचर दिया जाता है, तभी जाके उसमें क्या होता है, आग लगता है, तभी आग पकड़ता है उसमें जाके। कोयले को भी पता ही है आपको क्या, उसमें भी टेम्परेचर काफ़ी हाई देना पड़ता है, तभी जाके उसमें क्या होता है, आग पकड़ता है। ऐसा नहीं कि आप माचिस फेंकें और कोयले में आग लग गया हो, ठीक है। तो इग्निशन टेम्परेचर क्या होता है, इग्निशन टेम्परेचर वो टेम्परेचर होता है जब जहाँ पर कोई भी सब्सटेंस है उसमें आग पकड़े। जैसे पकड़ता है वो क्या, जो टेम्परेचर पे आग पकड़ेगा कोई भी सब्सटेंस में, वो क्या होगा आपका इग्निशन टेम्परेचर होगा। तो क्वेश्चन नंबर सात का आंसर हो जाएगा temperature at which substance catches fire. Question number आठ है, name the three things that are needed for combustion. तीन चीज़ों का नाम बताएँ जिसके लिए कंबसन के लिए जो ज़रूरी है। देखिए ये क्वेश्चन जो है ना भी भी आई है, क्योंकि ये आपका बुक में तीन बार पूछ दिया और तीन जगह पूछ दिया कि ऐसे तीन चीज़ों के नाम बताएँ, तीन ऐसे चीज़ों के नाम बताएँ जो कंबसन के लिए ज़रूरती है। वो क्या क्या है, फ्यूल है, ऑक्सीजन है और हीट है। तो ये तीनों में से एक भी मिसिंग रहा तो कंबसन नहीं होगा, मतलब आग आपका नहीं लगेगा। क्योंकि बात मान लीजिए आपका फ्यूल मौजूद है और ऑक्सीजन मौजूद नहीं है और आप उसमें हीट दे रहे हैं तो क्या आग लगेगा? नहीं लगेगा। यदि आपका हीट है, ठीक है, हीट है और ऑक्सीजन है, तो हीट और ऑक्सीजन है और जलने के लिए कुछ है ही नहीं, तो आप जलाएंगे क्या? बात मान लीजिए आप हीट दे रहे हैं, ठीक है, लेकिन क्या है आपका ना ही लकड़ी मौजूद है, ना ही कागज़ मौजूद है, ना ही पेट्रोल मौजूद है, जलने के लिए कुछ मौजूद ही नहीं है, तो आप जलाएंगे क्या? हवा तो नहीं जलेगा। तो इसीलिए क्या है आपको तीनों चीज़ों का होना बहुत ज़रूरी है। या फिर ऑक्सीजन है और फ्यूल भी है और हीट नहीं दे रहे हैं तो भी क्या होगा, आपका आग नहीं लगेगा। क्योंकि अगर बिना हीट का आग लगता है तो पूरा दुनिया अभी तक जल गया होता, क्योंकि ऑक्सीजन तो आपको पता है हमारे इन्वायरमेंट में भर के पूरा भरा हुआ है।
आते हैं क्वेश्चन नंबर ई की तरफ आते हैं। मैच द कॉलम, कॉलम को मैच कराना है। कॉलम ए बनाया गया है और कॉलम बी बनाया गया है। यहाँ दो ठो कॉलम आप देख को देखना मिलेगा। कॉलम ए में आपका चार क्वेश्चन है और उस ऑप्शन भी कितना है कॉलम बी में चार है। तो उसमें से आपको क्या करना है, मैच कराना है कि कौन सा किसमें मैच होता है। कॉलम ए में देखिए लिखा हुआ है पेट्रोल। पेट्रोल पूछ रहा है, यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन है। पहला है बस है, स्कूटर है और कुकिंग मतलब खाना प्लस में खाना बनाना है, प्लस में थर्मल पावर स्टेशन, ठीक है, इसमें थर्मल पावर स्टेशन भी दिया हुआ है। तो यहाँ चार ऑप्शन है और यहाँ पर क्या है, एक में है पेट्रोल, कोयल, डीजल, एलपीजी। तो यहाँ पूछ रहा है कि ये जो चार हैं वो कहाँ यूज़ होते हैं, तो हम लोग को यूज़ बताना है कि कहाँ यूज़ होते हैं। तो आपको पता ही होगा कि बस में, बस जो है वो डीजल से चलता है। बस क्या चीज़ से चलता है आपका, बस डीजल जो है वो क्या कहाँ यूज़ होता है, बस में होता है, कार में यूज़ होता है, आपको पता ही होगा। लेकिन पेट्रोल हम लोग स्कूटर में यूज़ करते हैं, बाइक में यूज़ करते हैं और बहुत सारे कार में भी यूज़ करते हैं। कार क्या होता है, दोनों टाइप में आते हैं, पेट्रोल और डीजल दोनों टाइप में आते हैं। लेकिन बस आपका डीजल से ही चलता है। ये बस हो गया, ट्रक हो गया, ये पेट्रोल से नहीं चलते हैं, क्योंकि डीजल में क्या होता है, काफ़ी इसमें एनर्जी ज़्यादा होता है और आपको पता ही होगा कि बस वगैरह में एनर्जी ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है। <clears throat> कोयल है, कोयल हम कहाँ यूज़ करते हैं, वो हम यूज़ करते हैं थर्मल पावर स्टेशन में। अब आप बोलेंगे कि हम घर में कोयला तो कोयले से तो खाना भी बनाते हैं। जी बिल्कुल, कोयले से बहुत को क्या होता है, आप गांव में देखेंगे कि कोयले से ही खाना बनाते हैं, लकड़ी से भी बनाते हैं। लेकिन मैक्सिमम कोयल का यूज़ कहाँ होता है, सबसे ज़्यादा आपका यूज़ होता है थर्मल पावर स्टेशन में। कोयले को क्या करता है, आग लगा के उसमें से क्या करवाता है, उससे हीट जनरेट करवाता है और उसी के कारण क्या होता है, बॉयलर में जब हीट जनरेट होता है तो वहाँ से वो वाटर, एक वाटर ट्यूब पाइप होता है और उसमें क्या होता है, वाटर को गर्म करता है, जिससे स्टीम बनता है और उसी से क्या होता है आपका टरबाइन को रोटेट करवाता है। और जब टरबाइन रोटेट करवाता है तभी आपका क्या निकलता है, बिजली पैदा होता है। तो बिजली पैदा करने के लिए मैक्सिमम हम लोग क्या यूज़ करते हैं, कोयला का यूज़ करते हैं, कोयले की आग का यूज़ करते हैं। एलपीजी, एलपीजी आपके कुकिंग के लिए यूज़ किया जाता है। एलपीजी कहाँ यूज़ किया जाता है, कुकिंग के लिए, क्योंकि एलपीजी हम लोग थर्मल पावर स्टेशन में यूज़ नहीं करते हैं। तो अगर हम कोयला अगर हम थर्मल पावर स्टेशन में दे रहे हैं, यदि हम कोयले को बोलते हैं कि थर्मल पावर स्टेशन में यूज़ कर रहे हैं, किसको, कोयले को, यदि हम आ, कोयले को सॉरी कोयले को अगर कुकिंग में यूज़ करेंगे तो क्या है आपका यहाँ तीन ऑप्शन तो आ, भर जाते हैं, ये हो गया इससे, ये हो गया इससे। अब दो ऑप्शन बचते हैं आपका, पहला है सॉरी पहला है कोयल और दूसरा है एलपीजी। और यहाँ पर भी आपको दो ऑप्शन है, कुकिंग और थर्मल पावर स्टेशन। यदि आप एलपीजी थर्मल पावर स्टेशन में डालते हैं, सॉरी कोयला आप अगर कुकिंग के लिए डालते हैं तो एलपीजी क्या होता है, थर्मल पावर स्टेशन में यूज़ नहीं होता है। तो थर्मल पावर स्टेशन में यूज़ नहीं होता है तो हम क्या यूज़ करेंगे, इसमें कोयला यूज़ करेंगे और बचा हुआ को क्या दे देंगे हम लोग, कुकिंग में डाल देंगे बचे हुए चीज़ को।
तो आज का क्वेश्चन ख़त्म होता है और उम्मीद है आपको पसंद आया होगा वीडियो। और यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही मैं आपके मैथ के क्वेश्चन भी सोच रहा हूँ बनाने के लिए। आप बस कमेंट करके बताइएगा कि आपके जो स्कूल में है वो कौन से बुक का मैथ चलता है, क्योंकि हर स्कूल में क्या होता है मैथ के अलग अलग मैथ चलते हैं। कुछ एन सी आर टी चलाते हैं और कुछ आपका आर एस अग्रवाल चलाते हैं और बहुत सारे स्कूलों में क्या है ये दोनों छोड़ के अलग अलग मैथ के बुक चलाते हैं। तो आप अपने मैथ के बुक का राइटर का नाम मुझे सेंड कर दे, कमेंट कर दीजिएगा ताकि मैं वही बुक से आपका क्या है सॉल्यूशन कर करके बताऊंगा। और साथ ही आपको अगर साइंस बुक में कहीं भी कोई अलग से टॉपिक आपको समझना हो तो मैं टॉपिक को भी अलग से वीडियो बना के लेके आऊँगा और अच्छे से कोशिश करूँगा समझाने का। और साथ ही इसके लॉन्ग क्वेश्चन जो है, लॉन्ग क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। और बाकी के ये चैप्टर फाइव है तो आपको वन टू वन से फोर्थ तक के चैप्टर आपको डिस्क्रिप्शन में आपको उसके लिंक भी मिल जाएंगे, या फिर आप मेरे या फिर आप चैनल में जाके और प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, स्प्लेंडिड बुक सर्च कीजिएगा, splendid book, splendid science book के आपके क्वेश्चन, सारे क्वेश्चन उसमें मिल जाएंगे स्प्लेंडिड साइंस बुक के प्लेलिस्ट में, वो वहाँ से आपको टोटल मिल जाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। और तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट, नेक्स्ट वीडियो पे, नेक्स्ट क्लास में। Thank you for watching.